इतनी बड़ी क्वेरी हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? टेंशन नहीं लेना यार, मैं हूं ना। I hope आपने सुना होगा 8 वीक्स SQL Challenge के बारे में। उसकी पहली केस स्टडी Danny's Dinner से लेके आया हूं मैं उसका सबसे हार्ड क्वेश्चन। अगर आपने उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया तो आप ये समझिए कि ऑलमोस्ट आपने पूरा प्रोजेक्ट सॉल्व कर दिया। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं, जानते हैं इस क्वेश्चन को और उसकी इस लंबी क्वेरी को। तो देखिए ये क्वेश्चन देखने में आपको बहुत बड़ा लग रहा होगा, लेकिन इसमें कुछ क्राइटेरियाज हैं, तो मैंने इसको डिवाइड कर दिया है अलग-अलग लाइन में, जिससे कि आपको ये आसानी से समझ आए। तो चलिए मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूं। यहां लिखा हुआ है कि write a query to show the total earnings of each customer for only July month who enrolled in a gold program. तो हमें एक ऐसी क्वेरी लिखनी है जिससे हमें हर कस्टमर की जनवरी मंथ की टोटल अर्निंग पॉइंट्स पता चल जाए जिन्होंने भी गोल्ड प्रोग्राम में एनरोल करा है। But make sure you will follow the below criteria in your query. लेकिन उसके साथ साथ हमें कुछ क्राइटेरिया है जिनको हमें फॉलो करना पड़ेगा। चलिए अब उन्हें पढ़ते हैं। सबसे पहला है, before join as a program each customer earn 10 points on the spend of rupees 1। इस गोल्ड प्रोग्राम को उदाहरण आप इस तरीके से समझे कि मान लीजिए कि हम अमेजॉन में शॉपिंग करते हैं, लेकिन जब हम अमेजॉन प्राइम लेते हैं तो हम उसके एक प्राइम मेंबर बन जाते हैं। तो यहाँ पे भी नॉर्मल लोग शॉपिंग कर रहे हैं, लेकिन वो गोल्ड प्रोग्राम में भी अपने आप को एनरोल कराते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है, before join a program each customer earns 10 point on the spend of rupees 1। यानी कि प्रोग्राम ज्वाइन करने से पहले जब भी कस्टमर एक रुपया खर्च करेगा तो उसे उसके बदले में 10 पॉइंट मिलेंगे। But if the product is sushi then give him 20 points on the spend of rupees 1। लेकिन अगर प्रोडक्ट का नाम सुशी है तो वहां पे एक रुपए पे 20 पॉइंट मिलेंगे, यानी डबल पॉइंट मिल रहे हैं। ठीक है, सुशी के अलावा जो भी होगा वहां पे 10 पॉइंट्स ही मिलेंगे। सेकंड क्राइटेरिया है, in the first week after a customer join the program including their joining date. यानी कि जब भी किसी कस्टमर ने गोल्ड प्रोग्राम ज्वाइन कर लिया तो उस डेट्स के साथ साथ अगले 6 दिन अगर आप मिला लेंगे तो एक पूरा वीक बनता है। उस वीक में they earn 20 points on all items, not just for sushi, it includes all. मतलब कि ज्वाइन करने से लेकर उसके एक हफ्ते तक 20 पॉइंट्स मिलेंगे हर एक रुपए में, भले वो सुशी हो या कोई और। जैसे ऊपर था कि सुशी पे 20 मिलेंगे लेकिन उसके अलावा 10, लेकिन इस टाइम पीरियड में इन 7 दिनों में कोई भी प्रोडक्ट होगा उस पे 20 पॉइंट्स ही मिलेंगे हर एक रुपए स्पेंड करने में। थर्ड पॉइंट है आफ्टर कंप्लीट अ वीक, यानी कि जब कस्टमर ने प्रोग्राम ज्वाइन कर लिया उसके एक वीक के बाद each customer again earns 10 point on the spend of rupees 1 and if the product is sushi then give him 20 points on the spend of rupees 1। यानी कि जैसे ही वो एक वीक कंप्लीट करता है एज ए गोल्ड मेंबर, उसके बाद उसको फिर से वही वाले पॉइंट्स मिलेंगे जो कि गोल्ड मेंबर बनने से पहले थे, यानी कि एक रुपए में दस, और अगर प्रोडक्ट का नाम सुशी है then give him twenty points on the spend of rupees one. तो ये तो हो गए तीन पॉइंट जो कि मैंने आपको समझा दिए। अब आगे है कि वी हैव थ्री टेबल्स। हमारे पास यहाँ पे तीन टेबल है, एक सेल्स टेबल जिसमें सेल्स डेटा है, दूसरा मेन्यू जिसमें प्रोडक्ट एंड उसका प्राइस है, थर्ड है मेंबर्स जिसमें प्रोग्राम में ज्वाइनिंग होने की डेट दी गई है। अब इन टेबलों में डेटा किस तरीके का है, क्वेरी कैसे लिखेंगे, ये सब हम जानेंगे और वो भी स्टेप बाय स्टेप। जब ये क्वेरी आपने स्टार्टिंग में देखी होगी तो ये आपको बहुत बड़ी लग रही होगी, लेकिन मैं आपको इस तरीके से समझाने वाला हूं कि ये क्वेरी आपको बहुत ही छोटी लगेगी। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे अपनी टेबल के नाम लिख देता हूँ, उससे आप देखेंगे कि हमारी टेबल में डेटा क्या है। तो सबसे पहले जो मेरी टेबल है वो है सेल्स टेबल, ठीक है। इसके बाद मेरी दूसरी टेबल है मेन्यू टेबल, और तीसरी टेबल का अगर मैं बात करूं तो वो है मेंबर्स, ठीक है। ये तीनों टेबल है मेरे पास और मैंने इन्हें रन कर दिया है। तो आप देखेंगे जो पहली सेल्स टेबल है इसमें आपको कस्टमर आईडी, ऑर्डर डेट और प्रोडक्ट आईडी मिल रही है। मेन्यू में हमारा क्या है, मेन्यू में हमारा प्रोडक्ट आईडी है, प्रोडक्ट का नाम है और उसका प्राइस है। देन मेंबर्स वाले में हमें दिया गया है कि कौन सा कस्टमर किस डेट को ज्वाइन करता है हमारे प्रोग्राम में। तो अब देखते हैं क्वेश्चन क्या है हमारा और हमें आंसर कैसे निकालना है। तो देखिए सबसे पहले हमारा ये क्वेश्चन था कि हमें क्या निकालना है, जनवरी मंथ की टोटल अर्निंग निकालनी है प्राइस के बेसिस पे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यह समझ आता है कि हमें प्राइस लाना पड़ेगा और प्राइस और हमारी सेल्स टेबल के बीच में कोई कॉलम ऐसा होना चाहिए जो कि सिमिलर हो। अब देखिए जो हमारा प्रोडक्ट आईडी है इस टेबल में, सेल्स टेबल में, वही आप देखेंगे कि नीचे मेन्यू टेबल में भी है। तो प्रोडक्ट आईडी मैच करके हम इस प्राइस को पिक कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेप में हम क्या करते हैं, यहां से स्टार्ट करते हैं और लिखते हैं हमारी क्वेरी कैसे है। देखिए हमने लिखा सेलेक्ट स्टार फ्रॉम सेल्स, ये हम पे डेटा आ गया सेल्स का। अब हम क्या करेंगे, यहां पे यूज करेंगे एक ज्वाइन और वो होगा इनर ज्वाइन, क्योंकि हमें सिर्फ मैचिंग कॉलम ही चाहिए होंगे, उसके अलावा जो कॉलम है उनकी रिक्वायरमेंट हमें नहीं रहेगी, ठीक है। तो मैं लिखता हूं इनर ज्वाइन और हमारी जो दूसरी टेबल है जहां से हमें प्राइस पिक करना है उसका नाम है मेन्यू, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, दोनों का एक एलियास बनाते हैं। मैं सेल्स को एस लिख देता हूं और मेन्यू को एम। इसके बाद मैं लिखता हूं ऑन। अब मैं वो कॉलम दूंगा जो दोनों में सेम है और वो कौन सा है, S dot product ID equal to M dot product ID, ठीक है। मैं इसे रन करता हूं। देखिए हमारे पास ये सब कुछ आ गया है जो कि दोनों टेबल का डेटा है मैच करके यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी के आगे प्राइस आ गया है। अब देखिए इन सारे कॉलमों की मेरे को जरूरत नहीं है, जिन कॉलमों की मेरे को जरूरत है मैं उनको यहाँ पे लिखता रहता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे जरूरत है कस्टमर आईडी की सेल्स टेबल से, उसके बाद मुझे ऑर्डर डेट भी चाहिए होगा, मैं ऑर्डर डेट लिख देता हूं। देन हमें प्रोडक्ट आईडी की जरूरत नहीं है, हमें प्रोडक्ट नेम चाहिए होगा, वो है हमारा मेन्यू टेबल्स में, तो मैं यहां से प्रोडक्ट नेम ले लेता हूं। देन मैं यहां से ले लेता हूं प्राइस, ठीक है। ये हम पे चार फील्ड हो गए हैं, मैं इसे रन करता हूं तो देखिए जो हमारे रिक्वायर्ड कॉलम थे वो यहाँ पे आ गए हैं। अब देखिए इसमें ये भी था कि who enrolled in a gold program, ठीक है, जनवरी मंथ में जिन्होंने गोल्ड प्रोग्राम में एनरोल करा है। अब हमें वो डेट भी चाहिए होगी जिन्होंने गोल्ड प्रोग्राम में एनरोल किया है, तो वो डेट हमारी किस में है, थर्ड टेबल में, जो कि मेंबर्स नाम से है। अब मेंबर्स टेबल और सेल्स वाली टेबल में इन दोनों में हमारा जो कस्टमर आईडी है वो सेम है, तो हम यहाँ पे एक और इनर ज्वाइन लगाएंगे और सेल्स वाली टेबल से हम मैच कराएंगे मेंबर्स वाली टेबल को और वहां से पिक करेंगे ज्वाइनिंग डेट, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं इनर ज्वाइन, ठीक है, हमारी टेबल का नाम है मेंबर्स और इसका मैं एलियास बनाता हूं एमबी, ठीक है। यहां लिखता हूं मैं ऑन, देन मैं यहां देता हूं एस डॉट कस्टमर आईडी, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद एमबी जो हमारी टेबल है इसमें भी हमारा क्या है, कस्टमर आईडी, तो यहां पे मैच हो गया है। और अब जो नई हमने टेबल बनाई है एमबी टेबल, अब सबसे पहले देख लेते हैं कि इसमें हमारा डेटा किस किस तरीके का है जिससे सारे फील्ड आ जाए। तो देखिए इसमें कस्टमर आईडी है और ज्वाइन डेट है, तो हमें कस्टमर आईडी तो चाहिए नहीं, तो सिर्फ हम यहाँ पे ज्वाइन डेट को लिख लेते हैं, ओके, ये हो गया। अब हमारे रिक्वायर्ड जो कॉलम थे वो यहाँ पे आ चुके हैं। अब देखते हैं हमें यहाँ और क्या रिक्वायरमेंट है। अब आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो हमें यहाँ पे सिर्फ जनवरी मंथ ही काउंट करवाना है, यानी कि जो हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हमें आउटपुट चाहिए वो जनवरी मंथ की ट्रांजेक्शन को ही कैलकुलेट कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जनवरी मंथ की एक लास्ट डेट भी निकालेंगे क्योंकि वो हमें आगे जाके फायदा करेगा। तो यहाँ पे हम जनवरी की एक एंड डेट निकाल लेते हैं क्योंकि थर्ड पॉइंट के हिसाब से जनवरी मंथ की एंड डेट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हम पूरे जनवरी मंथ की ट्रांजैक्शन देखेंगे, ना ही फरवरी की और ना ही जनवरी से पहले किसी और साल के मंथ की। तो हम यहाँ पे आते हैं, हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम कॉमा देंगे और यहाँ पे लिख देंगे ई ओ मंथ। ये एक फंक्शन है जो कि हमें लास्ट डेट देता है किसी भी महीने की, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक डेट दे देता हूं। तो जैसा कि मुझे पता है कि हमारे पे जो डेटा है वो 2021 का है और ऑलमोस्ट हमें जनवरी मंथ का चाहिए, तो मैंने ईओ मंथ लिख दिया और मैं इसे दे देता हूं एज लास्ट डेट और मैं इसे रन करता हूं। अब आप देखेंगे 2021 के जनवरी मंथ की लास्ट डेट यहां पे आ गई है। अब एक और डेट हमें यहां पे लेनी होगी क्वेश्चन के पॉइंट नंबर टू की वजह से। यहां पे जो लिया गया है in the first week after a customer join the program including their join date they earn 20 points on all item not just for sushi. तो हमें साथ में ये भी देखना होगा कि जो हमारा ज्वाइनिंग डेट के बाद पहला हफ्ता है वो कौन सी तारीख का है, तो इसको भी हम लिख देंगे पहले ही। तो यहाँ पे हम डेट ऐड फंक्शन यूज करेंगे, डेट ऐड, जो कि हमें डेट ऐड करने में हेल्प करेगा। तो हम लिखते हैं डे कि हमें ऐड क्या कराना है यहाँ पे, डे कितने से इंक्रीमेंट करना है, सिक्स, क्योंकि एक दिन तो वही होगा जो हमारी ज्वाइनिंग डेट होगी और उसमें अगर हम छह दिन ऐड कर देंगे तो हमारे एक वीक आ जाएगा सात दिन का, कॉमा। अब किस कॉलम से, हमारा जो कॉलम था वो है ज्वाइन डेट, ठीक है, और वो ज्वाइन डेट हमारा कहां से आ रहा था, मेंबर्स टेबल से, ठीक है। तो मैंने एम बी दे दिया और ब्रैकेट करके मैं दे देता हूं उसे S after join week date, ठीक है, आफ्टर ज्वाइन वीक डेट, मतलब कि ये हमें एक तरीके से बता रहा है कि ये वीक डेट है ज्वाइन करने के बाद की। ये यहाँ पे हो गया और ईओ मंथ को मैं ऊपर ले आता हूँ, कॉमा देता हूँ। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट चीज़ें हो गई है। हमें देखना है कि यहाँ से आउटपुट क्या आता है। हमारे पास यहाँ ज्वाइनिंग डेट आ गई, यहाँ पे हमारे पास ऑर्डर डेट आ गई, ज्वाइन डेट आ गई। ज्वाइन डेट के बाद अगर हमने सात दिन ऐड करेंगे तो थर्टीन डेट होती है और last date of the month हम पे आ गई। तो जो डेट वाली कैलकुलेशन थी वो ऑलमोस्ट हम पे आ गई है। एक चीज मैं यहाँ से कट कर रहा हूं और इसे मैं लिख देता हूं यहाँ पे, ठीक है, सो that, uh, हमें थोड़ा सा ईजी हो ऑर्डर और ज्वाइन डेट और, uh, ये जितनी भी डेटें हैं इन सबको एक साथ देखने में, ठीक है। ये हमारी हो गई। अब हम चलते हैं अपने पॉइंट्स की ओर। सबसे पहला पॉइंट है हमारा कि before join as a program each customer earn 10 points on the spend of rupees 1, but if the product is sushi then give him 20 points on the spend of rupees 1। यानी कि हर एक रुपए खर्च करने में 10 पॉइंट हमें देने हैं अगर वो कोई भी प्रोडक्ट है। लेकिन अगर वहां पे सुशी लिखा आता है यानी प्रोडक्ट नेम सुशी हो जाता है तो हमें 20 पॉइंट्स देने हैं। लेकिन ये जो कंडीशन है, ये क्राइटेरिया है, ये प्रोग्राम ज्वाइन करने से पहले वाले ट्रांजैक्शन के लिए होना चाहिए, ठीक है। अब हमने जैसा कि यहाँ पे निकाल लिया था कि हर ट्रांजैक्शन की जो ज्वाइन डेट है यानी जब प्रोग्राम में कन्वर्ट हुआ है इससे पहले की, तो अगर आप ये देखेंगे तो इस ज्वाइन डेट को अगर मैं यहां पे रख दूं, ठीक है, और मैं रन करूं, तो अगर मैं कंडीशन दूं कि जो ऑर्डर डेट है वो ज्वाइन डेट से पहले की हो और फर्स्ट जनवरी 2021 के बाद की हो, तो मेरी सारी ट्रांजैक्शन निकल के आती है, है ना। क्योंकि हो सकता है कि हमारा जैन से पहले का भी डेटा हो पुराने साल का, तो हमें वो कंसीडर नहीं करना है। अब हम यहाँ पे इस कंडीशन को कैसे देंगे, with the help of case statement, ठीक है। अब मैं करता हूं यहाँ लास्ट डेट के बाद कॉमा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे देना स्टार्ट करता हूं केस, ठीक है। व्हेन मैंने कहा था कि ऑर्डर डेट जहां पे ज्वाइन डेट से पहले है और 1 जनवरी के बाद की है, उन सब में हमें क्या करना है, टेन रुपीज देने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम करते हैं कि ऑर्डर डेट, ठीक है, ऑर्डर डेट में आप यहाँ पे एस देना चाहते हैं दे सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं मत दीजिए, ठीक है। ऑर्डर डेट जहां पे भी ग्रेटर देन इक्वल टू है क्या, 2021-0101, यानी 1 जनवरी 2021 से, और साथ में दूसरी चीज ये भी होनी चाहिए कि वो ज्वाइन जो डेट है उससे पहले के ट्रांजैक्शन भी होनी चाहिए। तो फिर हम क्या लिखेंगे, एंड ऑर्डर डेट लेस देन क्या हो, जो भी ज्वाइन डेट है, ठीक है। अब ज्वाइन डेट हमारी क्या है, ये वाली। साथ में हमारी यहाँ पे एक और कंडीशन थी कि अगर प्रोडक्ट का नाम सुशी है तो उसे 20 पॉइंट्स मिलने चाहिए, ठीक है। तो हम एक एंड और यहाँ पे लिखेंगे और लिखेंगे कि जो प्रोडक्ट नेम है वो अगर बराबर है किसके, सुशी के, तब उस कंडीशन में हमें जो भी प्राइस है गुणा उसका मल्टीप्लीकेशन हो जाए 20 से, यानी हम हर एक रुपए में 20 पॉइंट उसे देंगे। ये हो गया हमारा। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे दे देते हैं एक बार एल्स जीरो आ जाए, ठीक है। फिलहाल के लिए हम एल्स यहाँ पे जीरो दे रहे हैं और इसका हम एंड कर देते हैं। ये हो गया हमारे अर्निंग पॉइंट्स, ठीक है। अब आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट क्वेरी हमारी एरर भी नहीं दे रही है और पूरी भी हो गई है पहली कंडीशन के लिए। तो मैं इसे रन करके देखता हूं कि आउटपुट क्या आता है। अब आप देखिए यहां पे देखिए जो ट्रांजैक्शन है ये 1 जनवरी को है और ज्वाइनिंग डेट से पहले है, यानी ये दोनों कंडीशन फुलफिल कर रही है। और यहाँ पे जो प्रोडक्ट का नाम है वो सुशी भी है, तो यहाँ पे जो भी प्राइस था वो मल्टीप्लाई बाय 20 हो गया और सेम यहाँ पे भी सुशी में मल्टीप्लाई हो गया। इट मींस यहाँ तक हमारा जो डेटा है वो सही काम कर रहा है। अब हम क्या करते हैं, इसको हटाते हैं और, और भी कंडीशन यहाँ पे देते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और ये सब यहाँ पे आप देखिए एज इट इज यहाँ पे आ गया है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ये जो सुशी वाला पार्ट है उसको हटा दे रहा हूं। अब क्या है कि ऑर्डर डेट जहां पे 1 जनवरी से पहले की है और ऑर्डर डेट जहां पे ज्वाइनिंग डेट के बाद की है, वहां पे हमारा जो प्राइस है वो क्या होना चाहिए, 10। और यहां पे हमने सुशी वाली कंडीशन नहीं दी है, यानी कि जो ये वाली कंडीशन थी बट से पहले की वो यहां पे रन होनी चाहिए। तो यहां पे सुशी के अलावा जितने भी आइटम होंगे वहां पे मल्टीपल बाय 10 होना चाहिए। तो अब हम इसे रन करते हैं। अब देखिए जहां पे सुशी के अलावा और आइटम थे और साथ में ये दोनों कंडीशन भी फुलफिल हो रही थी, वहां पे मल्टीपल ऑफ 10 हुआ है तो 15 का 150 हो गया है, ठीक है। इसी तरीके से यहां पे भी सेम रन हुआ है। अब हम दूसरी कंडीशन पे जाए तो दूसरी कंडीशन हमारी कहती है कि ज्वाइनिंग डेट से लेकर पूरे हफ्ते तक, जिसमें ज्वाइनिंग डेट भी इंक्लूड है, 20 पॉइंट्स मिलने चाहिए, चाहे वो सुशी हो चाहे वो कोई भी आइटम हो, ठीक है। तो अब हम इसके लिए लिखते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा पढ़ने में अच्छा लगे तो हम इसको थोड़ा सा इजी कर देते हैं कि अगर हमारी क्वेरी कोई, कोई और भी पढ़ रहा है तो उसे भी समझ में आए। तो हमने जिस चीज़ के लिए कंडीशन लिखी है तो हम यहाँ लिख देते हैं, यहाँ पे है बिफोर ज्वाइन प्रोग्राम कैलकुलेशन, ठीक है। जब प्रोग्राम ज्वाइन नहीं हुआ था उससे पहले की कैलकुलेशन के लिए ये है। और उसके बाद अब हम क्या कर रहे हैं, After join till week end calculation, ठीक है, यानी कि ज्वाइन करने के एक हफ्ते तक की कैलकुलेशन यहाँ पे हम कर रहे हैं। अब देखिए आप इससे मत घबराइएगा, ये जस्ट एक मैसेज है जिसको हम हाइफन के साथ देते हैं, बाकी ये कंटिन्यूटी में ही है अभी, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ व्हेन, अब एक और कंडीशन उसके लिए मैं लिख रहा हूँ व्हेन ऑर्डर डेट, ठीक, when order date greater than हो या इक्वल टू हो किसके, ज्वाइन डेट के, ठीक है। एंड अब जो ऑर्डर डेट है हमारी वो क्या होनी चाहिए, लेस देन होनी चाहिए किसके, इस वाली डेट के, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें हमारा इंक्लूड है ऑर्डर डेट और उसके प्लस सिक्स डेट, तो इससे जो कम होगा वो हमारी सेकंड कंडीशन को फुलफिल करेगा। और इसमें क्या होगा हमारा, इसमें देखिए हमें ये नहीं देना कि वो शूसी है चाहे कोई कुछ भी हो, हमारा सीधा वो मल्टीपल होना चाहिए किससे, ट्वेंटी से। तो मैं देता हूं प्राइस इंटू ट्वेंटी, ठीक है, और मैं इसको रन करता हूं। देखिए अब हमारे और भी जो कॉलम है वो फिल हो गए हैं, ठीक है। अब हमें एक और कंडीशन देनी है जो हमारा थर्ड पॉइंट है। Third point, after complete a week as a member of program, each customer earns again ten points on the spend of rupees one and the product is sushi, then give him twenty points on the spend of rupees one. यानी कि अब जब एक हफ्ता कंप्लीट हो गया as a member of program, उसके बाद से लेकर अब फिर से सुशी पे ट्वेंटी मिलेंगे और रेस्ट ऑफ द आइटम पे टेन पॉइंट्स। तो इसके लिए भी हम कंडीशन रखते हैं। तो यहाँ पे मैं पहले से कॉपी कर लेता हूँ कि जिससे हमें मैसेज भी दिखाई दे। After join till week to end of the month calculation, ठीक है। व्हेन ऑर्डर डेट क्या हो, इससे ज्यादा, ठीक है, when order date greater than हमारा जो वीक एंड डेट थी उससे ज्यादा हो, एंड साथ में क्या हो, हमारा जो ऑर्डर डेट है वो जनवरी की लास्ट डेट से भी कम या बराबर होना चाहिए, ठीक है। और वो हमने यहाँ पे निकाली थी, तो हम लिखेंगे लेस देन या इक्वल टू हो हमारी इस डेट के, और वो क्या हो, प्रोडक्ट का जो नाम है वो अगर सुशी है तो वहां पे क्या होना चाहिए, जो भी प्राइस है उसको मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी से, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दिया ट्वेंटी से। <clears throat> और इसके साथ एक और कंडीशन है कि अगर वो नहीं है तो वहां पे टेन आ जाए। तो देखिए ऑलमोस्ट ये सब सेम रहेगा। एंड के बाद आप ये सुशी वाली हटा दीजिए और यहाँ पे टेन कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे जो नल आ रहा है अभी वहां पे भी कुछ फिल हो जाएगा।
और मैं इसको यहाँ पे ऊपर ले आता हूँ, क्योंकि अब हमारी जो कंडीशन है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि हमें क्या करना है और मैं इसे रन करता हूँ। अब देखिए जो लास्ट में नल था, एक नल खत्म हो गया है, एक नहीं हुआ है, क्यों? अब देखिए जो ये ट्रांजेक्शन हुई है ये फेब मंथ की है और हमने जो कंडीशन दी है वो जनवरी फर्स्ट से लेकर जनवरी थर्टी फर्स्ट तक दी है, तो ये तो किसी में भी नहीं आती है, तो इसका वहां पे कोई भी आंसर नहीं आया और ये टोटल भी नहीं होगी आगे जाके। अब देखिए हमने तीनों पॉइंट को फुलफिल कर लिया है, लेकिन हमारा क्वेश्चन था कि हमें टोटल अर्निंग पॉइंट्स दिखाने ईच कस्टमर के, लेकिन अभी क्या है यहाँ पे सारा कस्टमर अलग-अलग है और उनके अर्निंग पॉइंट्स अलग-अलग हैं, तो अब हमें इसे कहीं ना कहीं सम भी कराना होगा। तो हम क्या करेंगे, हम इसको सब क्वेरी बना देंगे, ठीक है। हमने इसको सब क्वेरी बना दिया और इसका नाम दे देते हैं ए, और यहां पे मैं लिखता हूं सेलेक्ट। अब हमें यहां पे क्या-क्या चाहिए, हमें चाहिए कस्टमर आईडी, ठीक है, हमने यहां से कस्टमर आईडी ले ली। और हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सम ऑफ अर्निंग पॉइंट्स, ठीक है, जो भी अर्निंग पॉइंट्स हुए हैं उनका हमें सम चाहिए, और इसको मैं नाम दे दूंगा टोटल पॉइंट्स। अब ये तो हो गया, हमें किससे चाहिए, फ्रॉम इस टेबल से जो हमने ये बनाई है इसको हमने ए बना दिया। और इसमें भी हमें क्या करना है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ कस्टमर अलग-अलग है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका ग्रुप बाय करना पड़ेगा। किसका, कस्टमर आईडी का। अब हमने कस्टमर आईडी का ग्रुप बाय कर दिया और यहाँ पे हमने एग्रीगेट फॉर्मूला यूज कर लिया सम। तो आई होप कि जो भी कस्टमर एनरोल हुए थे उनका हमें टोटल आ जाएगा। अब देखिए जो एनरोल होने वाले थे वो ए या बी ही थे, जो सी था हमारा उसने कभी एनरोल ही नहीं करा था, ठीक है। तो मैं रन करता हूं तो देखिए ए है जो उसके टोटल अर्निंग पॉइंट्स है 1370 और वहीं पे बी के टोटल अर्निंग पॉइंट्स है 820। तो आई होप आपको आज की क्वेरी अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और कमेंट करना ना भूले और इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी यार मत भूलिएगा।